Welcome to current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम शास्त्रीय भाषाएं यानी कि classical languages के बारे में देखने वाले हैं। अगर आप लोग इसका पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसकी पहली क्लास जो आई थी यहाँ पर Tiranga Batch की, उसमें हमने क्लासिकल डांस के बारे में कवर किया था। अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो आप लोग उसको भी ज़रूर देखिए। आज हम लोग शास्त्रीय भाषाओं के बारे में देखने वाले हैं। शास्त्रीय भाषाएं यानी कि classical languages. जो हमारा भाषा शब्द है ये बना हुआ है भाष शब्द से, और ये मूल शब्द हो जाएगा इसका भाष मूल शब्द से हमारा भाषा शब्द बना हुआ है। भाष का मतलब होता है अभिव्यक्त करना, यानी कि भावनाओं, भाव और विचारों को अभिव्यक्त करना ही भाषा कहलाता है। अगर बात की जाए कि विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषाओं की, तो पहला स्थान अंग्रेजी का है, दूसरा स्थान मंदारिन जो कि चीन की भाषा है इसका है, और तीसरा स्थान हमारी जो हिंदी है पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा बोली जाती है तीसरे स्थान पर। अगर बात करें भाषा के यहाँ पर संवैधानिक प्रावधान की, तो यहाँ पर भाग सत्रह और अनुसूची आठ में भाषा भाषा से संबंधित जो है प्रावधान किए गए हैं। भाग सत्रह में कुछ आर्टिकल दिए गए हैं, उनको हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस से तीन सौ इक्यावन तक भाषाओं से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। और जो ये भाग सत्रह है इसके बारे में हमने पॉलिटी की जो सीरीज़ थी उसमें कवर किया है, तो वहाँ पर जितने और भी आर्टिकल हैं वो वहाँ पर दिए गए हैं। यहाँ पर प्रमुख आर्टिकल हैं। आर्टिकल तीन सौ तैंतालीस में संघ की एक राजभाषा होगी, इसके बारे में प्रावधान किए गए हैं। आर्टिकल तीन सौ चवालीस में राजभाषा आयोग का गठन जो है राष्ट्रपति के द्वारा किया जाएगा, इसके प्रावधान किए गए हैं। आर्टिकल तीन सौ पचास ए में प्राथमिक शिक्षा जो हमारी है वो हमको मातृभाषा में दी जाएगी, इसके प्रावधान हैं। आर्टिकल तीन सौ इक्यावन में हिंदी के विकास के लिए जो भी ज़रूरी कदम होंगे उसको उठाने के लिए यहाँ पर प्रावधान किए गए हैं। अब बात करें अनुसूची आठ में जो है वर्तमान में जो है बाईस भाषाएं शामिल हैं, लेकिन मूल संविधान में जो है चौदह भाषाएं थी, इनको बाद में जोड़ा गया है यहाँ पर संविधान संशोधन करके। तो संविधान संशोधन वाली जो क्लास है आप लोग उसको देखिए, पॉलिटी की सीरीज एक बनी हुई है, उसको आप लोग देखिए, वहाँ पर आपको संपूर्ण यहाँ पर जो है जानकारी मिल जाएगी संविधान संशोधन कब कब किए गए हैं। तो यहाँ पर मूल संविधान में चौदह भाषाएँ थीं, लेकिन वर्तमान में बाईस भाषाएँ हैं। नेक्स्ट देखते हैं, अगर किसी भाषा को जो है शास्त्रीय भाषा का दर्जा देना है तो यहाँ पर आधार क्या होने वाले हैं। तो आधार जो है पाँच फरवरी दो हज़ार चौदह में संस्कृति मंत्रालय के द्वारा शास्त्रीय भाषा का आधार जो है वो प्रस्तुत किए गए थे। पहला इन्होंने बताया कि भाषा का साहित्य जो है मौलिक होना चाहिए, यानी कि इसका मूल जो साहित्य है ये होना चाहिए, तब उसको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया जा सकता है। हिंदी जो हमारी है शास्त्रीय भाषा नहीं है, क्योंकि इसकी उत्पत्ति जो है Sanskrit से हुई है और Sanskrit हमारी शास्त्रीय भाषा हो जाएगी क्योंकि ये मौलिक है और इसका मौलिक साहित्य है।
दूसरा पॉइंट इन्होंने बताया कि भाषा का इतिहास जो है 1500 से 2000 वर्ष पुराना होना चाहिए, तभी उसको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया जाएगा। तीसरा पॉइंट बताया कि मूल्यवान विरासत हो, अगर कोई भी भाषा है उसका मूल्यवान विरासत होनी चाहिए, उसका हिस्ट्री में जो है नाम यहाँ पर होना चाहिए, तभी उसको शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया जा सकता है। अब हम लोग जो है कितनी भारत में शास्त्रीय भाषाएँ हैं इनके बारे में देख लेते हैं। वैसे तो यहाँ पर छः भाषाएँ जो हैं अभी ऑफिशियल जो हैं छः शास्त्रीय भाषाएँ भारत में हैं, लेकिन जो है जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में आई थी उसके अनुसार नौ शास्त्रीय भाषाएं होने वाली हैं, जिसमें अभी आगे हम डिटेल देखने वाले हैं और बाद में इसकी हम लोग ट्रिक भी यहाँ पर देखेंगे। पहली जो हमारी शास्त्रीय भाषा है 2004 में Tamil बनी थी और ये सबसे पुरानी classical language है। दूसरी शास्त्रीय भाषा जो है 2005 में Sanskrit बनी थी। यहाँ से क्वेश्चन ये पूछता है कि कब कौन सी भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया, तो आप लोग ये ध्यान रखें। तीसरी जो हमारी शास्त्रीय भाषा है 2008 में Telugu बनी थी और ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश साइड में बोली जाती है। चौथी जो हमारी शास्त्रीय भाषा है 2008 में ही कन्नड़ को दर्जा दिया गया था और ये कर्नाटक राज्य से संबंधित है। पांचवी जो हमारी शास्त्रीय भाषा है 2013 में मलयालम को बनाया गया और ये केरल राज्य से संबंधित है। इसके अलावा 2014 में छठी हमारी classical languages बनी थी उड़िया और ये उड़ीसा राज्य से संबंधित है। और जो तीन अभी जो हमारी शास्त्रीय भाषाएं होने वाली हैं उनके नाम हो जाएंगे। पाली हमारी सेवेंथ होने वाली है और एट्थ हमारी शास्त्रीय भाषा जो है प्राकृत होगी। इसके अलावा अभी जो नौवीं सांस्कृतिक भाषा जो है उसका दर्जा जो है फारसी को दिया जाने वाला है, क्योंकि अभी जो है विदेश मंत्री एस जयशंकर ये ईरान में गए थे, वहाँ पर इन्होंने घोषणा की है कि जो फारसी है इसको classical languages का दर्जा दिया जाने वाला है। तो ये पॉइंट आप ध्यान रखें और ये लेटेस्ट है तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हो जाएगा। इसके अलावा जो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है उसको जो बनाया उस कमेटी के अध्यक्ष थे के कस्तूरी रंगन, उनकी अध्यक्षता में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी बनाई गई है। भी पॉइंट आप ध्यान रखें। और उसके अनुसार ही यहाँ पर पाली, प्राकृत और फारसी को जो है शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया जा रहा है। अब इसकी ट्रिक देख लेते हैं। यहाँ पर जो छः हमारी शास्त्रीय भाषाएँ हैं, यहाँ पर मिल, अगर मान लो हम लोग कहीं पर तेल अगर पिराना है तो हम लोग क्या करते हैं कि तेल को मिल में लेके जाते हैं, पिराते हैं। तो मिल से तेल यहाँ पर पिराएंगे, उसके बाद कमाओ, मिल से तेल कमाओ। मिल से यहाँ पर हो जाएगा हमारा Tamil, से से यहाँ पर Sanskrit हो जाएगा। इनका क्रम भी यही है, तो आप लोग एग्जाम में क्रम भी कभी-कभी पूछ लेता है। तो तेल से हो जाएगा Telugu और का से हो जाएगा कन्नड़, मा से मलयालम और ओ से उड़िया। तो ये हमारी ट्रिक हो जाएगी शास्त्रीय भाषाओं की। सो I hope आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। पहली क्लास जो थी जिसमें हमने शास्त्रीय डांस जो देखे थे, आप लोग उसको भी अगर ना देखे हो तो ज़रूर देखिए। इसके अलावा जो अगली क्लास आने वाली है उसमें हम यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है उसको कवर करने वाले हैं, तो आप लोग चैनल से जुड़ें और चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।